क्योंकि अगर आप गूगल सर्च करेंगे कि विश्व में सबसे झूठा आदमी कौन है, देखिएगा उसमें नाम किसका आता है।
कि दो
पार्टी एक दुकान, यहाँ पे तो एक दुकान है, कई तिहाई बहुमत हमें दे दो, संविधान जूती की नोक पे बैठते थे पहले, हमारे सर पे बैठने लगे हैं, दो तिहाई से उतार के फिर से जूती के नोक आता है।
दो पार्टियाँ हैं जो लोग हमारे बदल देंगे तो हम सर बहुमत दे जब भी चुनाव
वो हिंदुस्तान पाकिस्तान, हिंदू मुसलमान, हिंदुस्तान का जब चुनाव आता है, नारा आप देते हैं तो पाकिस्तान की कंपनी से आप चंदा क्यों लेते हैं?
कि अगर पाकिस्तान पे आ जाता
लोकसभा चुनाव का माहौल अलग अलग जगहों से लगातार हम दिखा रहे हैं। इसी बीच हमारे साथ सगड़ी विधानसभा के विधायक हैं और इनसे बातचीत करेंगे। सर, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
किस तरह का चुनाव चल रहा है, क्या
नहीं, चुनाव तो सगड़ी में नहीं, Azamgarh में देखा जाए चुनाव पूरी तरह से में एक का है। भारतीय जनता पार्टी को Samajwadi Party या इंडिया गठबंधन पूरी तरह से डिफीट करने जा रहा है।
आज प्रधानमंत्री की यहाँ Azamgarh में जनसभा थी और उन्होंने विपक्ष पर हमला बोलते हुए कहा कि Samajwadi Party और कांग्रेस जो है दोनों दो पार्टियाँ हैं, लेकिन एक ही दुकान है। यहाँ भ्रष्टाचार, झूठ और परिवारवाद का सामान बिकता है।
नहीं, वो कांग्रेस और Samajwadi Party के लिए नहीं कह रहे हैं, जो बात कर रहे हैं स्वयं अपने पे कह रहे हैं। क्योंकि अगर आप गूगल सर्च करेंगे कि विश्व में सबसे झूठा आदमी कौन है, देखिएगा उसमें नाम किसका आता है। दूसरी चीज़ कि दो पार्टी एक दुकान, यहाँ पे तो एक दुकान है, कई पार्टियाँ हैं भाजपा में। अगर कई पार्टियाँ नहीं रहती तो उनके कई नेता ये बयान दे रहे हैं कि दो तिहाई बहुमत हमें दे दो, संविधान बदल देंगे। एक नेत्री तो पूरी मतलब लाइन ही क्रॉस कर गई, वो बोल रहे हैं कि जो लोग हमारे जूती की नोक पे बैठते थे पहले, हमारे सर पे बैठने लगे हैं, दो तिहाई बहुमत दे दो तो हम सर से उतार के फिर से जूती के नोक पे बैठाने का काम करेंगे।
Azamgarh में उनके भाषण में प्रमुख रूप से जो है हिंदुत्व, राम मंदिर, सनातन और 370 की बातें उन्होंने की।
नहीं तो इसके अलावा उनके पास मुद्दा क्या है? बेरोजगारी उनके लिए मुद्दा है नहीं, किसानों की आय दोगुनी मुद्दा है नहीं, नौजवानों को नौकरी का मुद्दा है नहीं, दो करोड़ नौकरी जो देने का वादा किए तो वो मुद्दा है नहीं। तो चुनाव जीतने, जब भी चुनाव आता है वो हिंदुस्तान पाकिस्तान हिंदू मुसलमान पे आ जाते हैं। अभी जब भी चुनाव आया देखे होंगे पाकिस्तान का नाम जरूर लिया जाता है, लेकिन मैं आप लोगों के माध्यम से Modi जी से पूछना, माननीय Modi जी से पूछना चाहता हूँ कि अगर पाकिस्तान हिंदुस्तान का जब चुनाव आता है, नारा आप देते हैं तो पाकिस्तान की कंपनी से आप चंदा क्यों लेते हैं? ये चंदा नहीं लेना चाहिए, लेकिन चंदा लेते हैं। अभी देखे होंगे सुप्रीम कोर्ट के उसमें डिसीजन में <clears throat> आया था कि आप पूरी फाइल एसबीआई से मांगी गई थी, तो इलेक्टोरल बॉन्ड के थ्रू जो चंदा लिया गया उसमें पाकिस्तान की एक कंपनी का नाम भी था।
एक जो वैक्सीन वाला मामला है बड़ा तेज़ी से उठा था, उसमें भी आरोप लगा था कि वैक्सीन कंपनी से भी चंदा लिया गया था। तो आप चूँकि उसी फील्ड से हैं, डॉक्टर हैं, तो वैक्सीन पर आपकी क्या राय है?
नहीं, वैक्सीन तो देखिए बहुत बढ़िया सवाल आपने किया। भाई बीइंग ए डॉक्टर मैं कह सकता हूँ कि किसी भी वैक्सीन के ईजाद के लिए मिनिमम सात से आठ या दस साल का समय लगता है। उदाहरण के तौर पे पोलियो को वैक्सीन का जब ईजाद हुआ तो शुरू में उन्नीस सौ पचास में शुरुआत हुई और पूरी तरह से मैन्युफैक्चर होके मनुष्य के ऊपर मतलब पोलियो पिलाने का काम उन्नीस सौ इकसठ में किया गया, यानी ग्यारह साल लगे और Modi जी की वैक्सीन मात्र एक साल में तैयार हो गई।
यहाँ पे जो आजमगढ़ का चुनाव है, उपचुनाव में यहाँ से धर्मेंद्र जी पिछली बार मतलब हार गए थे, तो इस बार उस कमी को किस स्तर तक आप लोग पूरा कर पाए हैं और अपनी विधानसभा में आप मतलब कितना लीड करवाएंगे?
नहीं, हाँ। <laughs> हमें तो उम्मीद है कि जितना हम पाए उससे भी ज़्यादा हो सकता है कि माननीय धर्मेंद्र जी को वोट यहाँ मिले।
तो ये थे हमारे साथ सगड़ी विधायक और इन्होंने अपनी बात बताई और हम अब चलते हैं दूसरी जगह किसी और मुद्दे पर और लोगों से बात करेंगे। धन्यवाद।